नमस्कार, jai hind। मैं दीपक अपने YouTube channel DS24STUDY में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का क्लास हम लोगों का 36वें नंबर का है। इससे पहले हम 35 वीडियो अपलोड कर चुके हैं। अगर आप देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक रहेगा, आप डायरेक्ट जाकर चेकआउट कर सकते हैं। जैसा कि कल से हम लोगों ने SSC CGL जो कि दिसंबर 2022 में हुआ है उसका क्वेश्चन लगा रहे हैं। पार्ट वन हम लोगों ने कल अपलोड किया था, आज हम लोग पार्ट टू अपलोड करेंगे। ठीक है, चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। क्या है पहला सवाल, एम कक्ष में सेल में अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं? जब भी आपको मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए पूछे ना, तो आपको दो जगह पूछता है। एक तो सेल में पूछता है, मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए आपको दो जगह पूछता है। एक तो आपका पूछता है सेल में और एक पूछता है आपका सब सेल में। सब सेल, सेल मतलब क्या, कक्ष, और सब सेल मतलब क्या, उपकक्ष। ठीक है, आपका जो सेल होते हैं चार सेल होते हैं, कौन कौन सा, के, एल, एम और एन। ये आपका चार सेल होते हैं, चार कक्ष होते हैं। उपकक्ष सब सेल आपका वो भी चार होते हैं, कौन कौन सा, एस, पी, डी, एफ। आपका जो एस सब सेल है इसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हो सकते हैं, दो होते हैं। आपका पी सब सेल में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, छः होते हैं। डी सब सेल में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आपका दस होते हैं और एफ सब सेल में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आपका चौदह होते हैं। चार चार का गैप करके है, आपको आप आसानी से इसको याद कर सकते हैं। ठीक है, अब बच गया आपका सेल, ठीक है, जो कि के एल एम एन करके है। इसको याद करने के लिए एक फॉर्मूला होता है टू एन स्क्वायर करके। जो आपका एन है ये आपका नंबर ऑफ सेल है कि किस सेल में है। ठीक है, मान लीजिए ये आपका नाभिक है, इसके चारों बगल अलग अलग कक्ष में आपका इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते रहता है। ये आपका पहला कक्ष है, पहला सेल है, ये आपका सेकेंड सेल है। ठीक है, तो चार सेल होते हैं के एल एम एन करके। तो के आपका पहला सेल होता है, तो पहला सेल पुट करने के लिए एन का वैल्यू वन हो जाएगा। तो यहाँ पे वन पुट कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, दो बचेगा। मतलब के सेल में आपका नंबर ऑफ मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन दो होंगे। ठीक है, यहाँ पर दो पुट कीजिएगा इसमें तो कितना आ जाएगा, दो का स्क्वायर चार, चार गुना दो आठ हो जाएगा। ठीक, थर्ड सेल जिसको कि हम एम सेल बोलते हैं, इसमें हम एन का वैल्यू थ्री पुट करेंगे। थ्री का स्क्वायर नौ, नौ गुना दो अट्ठारह।
चौथा सेल एन है, चार वैल्यू पुट कीजिए, चार का स्क्वायर सोलह गुना दो बत्तीस, ठीक है। तो ये आपका अलग अलग सेल में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आपको मिल गए। ये फार्मूला याद रखिएगा टू एन स्क्वायर। अगर इसको नहीं भी याद रखते हैं तो आपको वैल्यू डायरेक्ट याद करना पड़ेगा। यहाँ पे पूछा है आपको एम सेल में कितने मैक अधिकतम इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो आपका एम सेल में अट्ठारह होते हैं। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर होगा। यहाँ सेल के पूछा तो आप बता दिए, सब सेल के लिए आपको याद करना पड़ेगा दो छः दस चौदह करके, ठीक है, चार चार का गैप करके है। चलिए हम आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्या है, महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता किस ईस्वी में कहा गया था? तो महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता उन्नीस सौ चौवालीस में कहा गया था। राष्ट्रपिता किसके द्वारा कहा गया था? सुभाष चंद्र बोस के द्वारा महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया गया था उन्नीस सौ चौवालीस में। उन्नीस सौ चौवालीस में अगर आपसे पूछता कि महात्मा गांधी को महात्मा का उपाधि किसने दिया था, वही आदमी देंगे जो कि खुद महात्मा जैसा दिखते हैं, ठीक है। कौन, याद करने का ट्रिक है कि महात्मा गांधी को महात्मा का उपाधि वही आदमी दिए जो कि खुद महात्मा जैसे दिखते हैं। क्या नाम है उनका? रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर से क्वेश्चन क्या बनता है? पहले तो इनको गुरुदेव के नाम से जानते हैं, गुरुदेव। इन, इन्हीं ने ही आपका जो राष्ट्रगान है जन गण मन का रचना किए थे। यहाँ तक कि जो बांग्लादेश का राष्ट्रगान है उसका भी रचना रविन्द्रनाथ टैगोर ने किया था। उन्नीस सौ तेरह में भारत के ऐसे पहले व्यक्ति थे जिनको कि नोबेल प्राइज मिला था। किस पुस्तक के लिए? गीतांजलि पुस्तक के लिए, साहित्य के क्षेत्र में। अच्छा, रविन्द्रनाथ टैगोर ने महात्मा गांधी को महात्मा का उपाधि कब दिया था, किस ईस्वी में दिया था? तो उन्नीस सौ उन्नीस में दिया था, ठीक है। और सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रपिता का उपाधि उन्नीस सौ चौवालीस में दिया था। अब बात आ गया सुभाष चंद्र बोस का। सुभाष चंद्र बोस का जन्म कब हुआ था? तेईस जनवरी अठारह सौ संतानवे में हुआ था, उड़ीसा के कटक शहर में। तेईस जनवरी को पिछले साल से ही कौन सा दिवस के रूप में मनाया जाता है? पराक्रम दिवस के रूप में। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, पराक्रम दिवस के रूप में तेईस जनवरी को मनाया जाता है। इनका प्रमुख नारा है कौन कौन सा? तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। इनका एक प्रमुख नारा है दिल्ली चलो। कहाँ से दिया था? सिंगापुर से। सिंगापुर में ही सुभाष चंद्र बोस ने जापान के मदद से आज़ाद हिंद फौज का गठन किया था। सुभाष चंद्र बोस आपका उन्नीस सौ अड़तीस के हरिपुरा अधिवेशन का अध्यक्ष थे।
उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में भी त्रिपुरी अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का। इसमें भी सुभाष चंद्र बोस को ही अध्यक्ष पद के लिए चुनाव किया गया था, लेकिन गांधी जी के मतभेद होने के कारण सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस का अध्यक्षता का पद त्याग दिया। ठीक है, महात्मा गांधी पट्टाभी सीतारामैया के को कांग्रेस का अध्यक्ष बनाना चाहते थे। ठीक है, बाद में इन्होंने सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ उनचालीस में ही कांग्रेस को छोड़ दिया और फॉरवर्ड ब्लॉक का स्थापना किया, फॉरवर्ड ब्लॉक का स्थापना किया। सुभाष चंद्र बोस से और क्या क्वेश्चन बनते हैं, इनका एक फेमस बुक है, कौन सा? Indian struggle, Indian struggle, Bharat का संघर्ष। अभी अंडमान निकोबार में एक द्वीप है रॉस द्वीप के नाम से, रॉस द्वीप के नाम से, इसका नाम चेंज करके बोस द्वीप कर दिया गया है, सुभाष चंद्र बोस के नाम पे ही। अंडमान निकोबार में ही एक और द्वीप था, नील द्वीप, नील द्वीप, नील द्वीप का नाम क्या कर दिया गया है? शहीद द्वीप के नाम से कर दिया गया है, शहीद द्वीप। एक और द्वीप का नाम चेंज हुआ है, हैवलॉक द्वीप, हैवलॉक द्वीप, इसका नाम क्या कर दिया गया है? स्वराज द्वीप, सुषमा स्वराज के नाम पे स्वराज द्वीप कर दिया गया है। एक वहां पे पहाड़ी था, कौन सा? माउंट हैरिएट, जो कि अंडमान निकोबार में ही पड़ता है, माउंट हैरिएट। माउंट मणिपुर कर दिया गया है, माउंट मणिपुर, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्या है? माउंट विंसन मैसिव किस महाद्वीप का, किस कंटिनेंट का सबसे ऊंचा चोटी है, सबसे हाईएस्ट पीक है? तो मीन तो माउंट विंसन मैसिव आपका अंटार्कटिका का सबसे ऊंचा चोटी है, अंटार्कटिका। अंटार्कटिका के बारे में आपको हम कल बताए थे। एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, वाइट कंटिनेंट, श्वेत महाद्वीप किसको बोलते हैं? अंटार्कटिका को बोला जाता है। अभी हाल ही में ए सेवेंटी सिक्स करके एक आइसबर्ग था जो कि आपका अंटार्कटिका में ही मिला है। करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, इसको भी ध्यान में रखिएगा। कल आपको हम बताए थे कि अंटार्कटिका के लिए इकतालीसवां आपका साइंटिफिक अभियान गया है। पहला साइंटिफिक अभियान उन्नीस सौ इक्यासी में गया था। ये साइंटिफिक अभियान किसके द्वारा भेजा जाता है? एन सी पी ओ आर के द्वारा भेजा जाता है, National Centre for Polar Ocean Research. इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? गोवा में है। अंटार्कटिका में भारत का तीन रिसर्च बेस स्टेशन है रिसर्च करने के लिए। कौन कौन सा स्टेशन है? पहला कौन सा है? दक्षिण गंगोत्री, दक्षिण गंगोत्री। दूसरा आपका है मैत्री, तीसरा है आपका भारती।
दक्षिण गंगोत्री उन्नीस सौ चौरासी में स्थापित किया गया था, मैत्री को उन्नीस सौ नवासी में स्थापित किया गया था और भारती को दो हज़ार बारह में स्थापित किया गया था अंटार्कटिका में। क्वेश्चन पे आते हैं। सबसे हाईएस्ट पीक अंटार्कटिका का आपको पता है माउंट विंसन मैसिफ। ऑस्ट्रेलिया का सबसे ऊंचा चोटी कौन सा है? माउंट कोसिएस्को। दक्षिण अमेरिका का सबसे ऊंचा चोटी कौन सा है? माउंट एकांगुआ, एकांगुआ, याद रखिएगा। उत्तरी अमेरिका का सबसे ऊंचा चोटी कौन सा है? माउंट मैकिनले, जिसको कि हम डेनाली रेंज भी बोलते हैं। माउंट मैकिनले, मैकिनले, इसको हम डेनाली रेंज भी बोलते हैं। कहाँ पे पड़ता है? अलास्का में। और अलास्का आपका यूएस का पचासवां स्टेट है। सिर्फ एशिया का सबसे ऊंचा चोटी कौन सा है? यूरोप का भी बता दीजिए, यूरोप का सबसे ऊंचा चोटी कौन सा है? न्यूजीलैंड का बता दीजिए कि न्यूजीलैंड का सबसे ऊंचा चोटी कौन सा है। एशिया का सबका पता होगा एवरेस्ट। यूरोप का सबसे ऊंचा चोटी कौन सा है? माउंट एल्ब्रूस। कौन सा है? माउंट एल्ब्रूस, याद रखिएगा। और न्यूजीलैंड का सबसे ऊंचा चोटी है Mount Cook, Mount Cook. Next क्या है? कलारीपट्टू मार्शल आर्ट कहाँ का प्रसिद्ध मार्शल आर्ट है? तो कलारीपट्टू मार्शल आर्ट आपका केरला का प्रसिद्ध मार्शल आर्ट है। तमिलनाडु का आपका फेमस आर्ट कौन सा है मार्शल आर्ट? सिलंबम, सिलंबम। मणिपुर का मार्शल आर्ट कौन सा है? थांगटा, थांगटा। पंजाब का आपका मार्शल आर्ट कौन सा है? गतका। अब इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट कल ही आपको हम केरला का और तमिलनाडु का इम्पोर्टेंट स्टैटिक जीके के बारे में बताया है, फटाफट रिवीजन कर लीजिए। केरला, केरला में ही आपका साइलेंट वैली है, जिसको कि हम शांत घाटी के नाम से जानते हैं। आपका यहाँ पे सबरीमाला मंदिर है, सबरीमाला मंदिर में ही आपका मकर विलक्कू त्यौहार मनाया जाता है। कलपथी रथ महोत्सव कहाँ पे मनाया जाता है? कलपथी रथ महोत्सव केरला में मनाया जाता है। अरट्टू महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? केरला में। त्रिशूर पूरम महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? केरला में मनाया जाता है। मोपला विद्रोह उन्नीस सौ इक्कीस में हुआ था, कहाँ से स्टार्ट हुआ था? केरला से ही स्टार्ट हुआ था। मुल्ला पेरियार डैम कहाँ पे है? केरला में ही है। केरला का ही आपका क्लासिकल डांस कौन सा है? मोहिनी अट्टम और कथकली। कथक आपका यूपी का है, लेकिन कथकली और मोहिनी अट्टम आपका कहाँ का है? केरला का है।
2011 के जनगणना के अनुसार यहाँ पर टॉप सेक्स रेशियो है, फीमेल का संख्या एक हज़ार चौरासी है पर थाउजेंड मेल पे। आपका आदमी का संख्या मतलब मेन का संख्या एक हज़ार है तो फीमेल का संख्या आपका एक हज़ार चौरासी है। हाल ही में केरला गवर्नमेंट के द्वारा one school one IAS programme start किया गया है। एक स्कूल से एक आईएएस निकालने का प्रोग्राम है। हाल ही में केरला में फर्स्ट जेंडर पार्क का स्थापना किया गया है, जिसको कि हम थेंटाडोम बोलते हैं। थेंटाडोम इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। बेम्बानाड झील कहाँ पे है? तो बेम्बानाड झील भी आपका केरला में है। इसी बेम्बानाड झील में आपका बोट रेस होता है। कौन सा ट्रॉफी होता है बोट रेस के लिए? नेहरू ट्रॉफी। केरला को ही स्पाइस गार्डन के नाम से जानते हैं, मसालों का बगीचा के नाम से जानते हैं। एक और इम्पोर्टेंट है जो हमेशा एग्जाम में पूछते रहता है, Chinnar wildlife sanctuary. Chinnar wildlife sanctuary मतलब चिनार वन्य जीव अभ्यारण्य। चिनार वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? केरला में ही स्थित है। केरला में ही इंपॉर्टेंट जीआई टैग मिला है। कौन कौन सा जीआई टैग है? कसाबू साड़ी, नीलांबर टिक, नवारा चावल, कट्टी उट्टूर मैंगो और एड्यूर चिली। ठीक है, इतना तो हो गए आपका केरला से। इसमें नेक्स्ट ऑप्शन है आपका तमिलनाडु। तमिलनाडु के बारे में आपको हम कल क्या क्या बता चुके हैं। मेट्टूर बांध कहाँ पे है? कावेरी नदी पे, ये आपका तमिलनाडु में स्थित है। कुडनकुलम और कलपक्कम परमाणु संयंत्र कहाँ पे है? तमिलनाडु में। कौन कौन सा? कुडनकुलम और कलपक्कम परमाणु संयंत्र। पोंगल त्यौहार और जल्लीकट्टू कहाँ पे मनाया जाता है? तमिलनाडु में। और एक है मामल्लपुरम उत्सव, इंपॉर्टेंट है ये, याद रखिएगा, मामल्लपुरम उत्सव। जल्लीकट्टू त्यौहार में ही आपका बुल को लड़ाया जाता है, सांड को लड़ाया जाता है। थाई पूसम त्यौहार, ये भी इंपॉर्टेंट है। थाई पूसम त्यौहार कहाँ पे मनाया जाता है? तमिलनाडु में मनाया जाता है। तमिलनाडु का आपका शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? Bharatanatyam. Mukurthi national park, Mudumalai national park, Annamalai national park, Guindy national park आपका कहाँ पे है? सब तमिलनाडु में है। तमिलनाडु में ही आपका मीनाक्षी मंदिर है। मीनाक्षी मंदिर किस नदी के किनारे है? तो आपका वैगई नदी के किनारे है। और मीनाक्षी मंदिर को किस शासक के द्वारा बनवाया गया था? तो पांड्य वंश का शासक था, उसके द्वारा बनवाया गया था मीनाक्षी मंदिर।
सलेम इस्पात संयंत्र कहाँ पे है? तमिलनाडु में है। शिवराय हिल्स कहाँ पे है? तमिलनाडु में है। इतना तो हो गया आपका तमिलनाडु से। नेक्स्ट ऑप्शन क्या है? मणिपुर। मणिपुर से क्या क्वेश्चन बनता है? वहाँ पे है एक लेक, कौन सा लेक है? लोकटक लेक, लोकटक झील। इसी झील में आपका एक तैरता हुआ नेशनल पार्क है। उस नेशनल पार्क का क्या नाम है? काबुल लामजाओ नेशनल पार्क। इसी नेशनल पार्क में आपका शंघाई हिरन रहता है। मणिपुर का इंपॉर्टेंट फेस्टिवल के बारे में पूछता है, कौन सा? लाई हरोबा। चपचार कूट महोत्सव कहाँ पे है? मणिपुर का। चपचार कूट आपका मिजोरम में है। कूट महोत्सव याद रखिएगा, कूट त्यौहार आपका मणिपुर में है। गिरोह नगई त्यौहार कहाँ पे मनाया जाता है? मणिपुर में मनाया जाता है। लाई हरोबा आपको बता चुके हैं मणिपुर में। योशांग उत्सव है एक, योशांग उत्सव कहाँ पे मनाया जाता है? मणिपुर में मनाया जाता है। एक और फेमस है मणिपुर का national park, Sirohi national park, Sirohi राष्ट्रीय उद्यान, याद रखिएगा इसको भी। नेक्स्ट क्या है? ऑस्ट्रेलियन ओपन का शुरुआत कब से किया गया था? तो ऑस्ट्रेलियन ओपन का शुरुआत 1905 ईस्वी से स्टार्ट किया गया था। ये ऑस्ट्रेलियन ओपन है क्या? ये आपका टेनिस टूर्नामेंट है। चार आपका टेनिस टूर्नामेंट को याद रखना है, चार। जो आपका पहला टेनिस टूर्नामेंट है वह है आपका ऑस्ट्रेलिया। इसी क्रम में आपको याद भी रखना है क्योंकि इसी क्रम में आपका होता भी है। पहले होता है आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन, उसके बाद हो, होता है आपका फ्रेंच ओपन, फ्रेंच ओपन, तीसरा होता है आपका विंबलडन ओपन, विंबलडन ओपन, और चौथा होता है आपका यूएस ओपन। इसी टर्म में आपको याद रखना है। ये चारों में से सबसे पुराना ओपन कौन सा है? तो आपका है विंबलडन। विंबलडन कब से स्टार्ट हुआ था? आपका 1877 में स्टार्ट हुआ था। उसके बाद आपका यूएस ओपन है, यूएस ओपन आपका 1881 में स्टार्ट किया गया था। उसके बाद आपका फ्रेंच है, फ्रेंच को 1891 में स्टार्ट किया गया था और ऑस्ट्रेलियन ओपन को 1905 में स्टार्ट किया गया था। टेनिस टूर्नामेंट से और क्या क्वेश्चन बनता है कि जो ऑस्ट्रेलियन ओपन है और यूएस ओपन है किस कोर्ट पे खेला जाता है? तो दोनों आपका हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है, हार्ड कोर्ट पे। यहाँ पे है विंबलडन। विंबलडन कौन से कोर्ट पे खेला जाता है? तो ग्रास कोर्ट पे खेला जाता है, ग्रास वाले पे। फ्रेंच है आपका, फ्रेंच आपका क्ले कोर्ट पे खेला जाता है, मिट्टी वाले कोर्ट पे खेला जाता है। नेक्स्ट क्या है? निम्नलिखित में से पेड़ पौधों में भोजन का संग्रहण किस रूप में होता है? भोजन का संग्रह आपका पेड़ पौधे में स्टार्च के फॉर्म में होता है।
मनुष्य में भोजन का संग्रहण किस रूप में होता है? तो भोजन आपका ग्लाइकोजन के फॉर्म में होता है आपका ह्यूमन में, और साथ साथ में आपका कवक में भी भोजन का संग्रहण ग्लाइकोजन के फॉर्म में होता है, जिसको कि हम फंगस बोलते हैं, कवक को फंगस। अगर आपको बैक्टीरिया का पूछे तो डेक्सट्रिन के फॉर्म में होता है बैक्टीरिया का। बैक्टीरिया और ईस्ट का भोजन का संग्रहण डेक्सट्रिन के फॉर्म में होता है, पेड़ पौधे में स्टार्च के फॉर्म में होता है और मनुष्य में ग्लाइकोजन के फॉर्म में होता है। ये है, है आपका सेलुलोज। सेलुलोज से आपको क्या बताए थे, जो पेड़ पौधे का जो सेल वाल है, कोशिका भित्ति है, वो आपका सेलुलोज का बना होता है। ह्यूमन में आपका सेल वाल होता ही नहीं है, केवल आपका सेल मेम्ब्रेन होता है, कोशिका झिल्ली होता है, कोशिका भित्ति नहीं होता है। कवक, कवक में आपका कोशिका भित्ति होता है, सेल वाल होता है। ये किस चीज़ का बना होता है? काइटिन का बना होता है, काइटिन का। बैक्टीरिया का, बैक्टीरिया का जो आपका कोशिका भित्ति है किस चीज़ का बना होता है? पेप्टिडोग्लाइकन का बना होता है, पेप्टिडोग्लाइकन का बना होता है, याद रखिएगा ये सब। कवक, कवक का अध्ययन को क्या बोलते हैं? माइकोलॉजी। और शैवाल का अध्ययन को फाइकोलॉजी। बैक्टीरिया के अध्ययन को बैक्टीरियोलॉजी। अच्छा, बैक्टीरिया का खोज किसने किया था? ल्यूवेनहॉक, जिसको कि हम लिविंग सेल के नाम से भी जानते हैं कि फर्स्ट टाइम जीवित कोशिका का खोज किसने किया था? ल्यूवेनहॉक ने किया था बैक्टीरिया का। और मृत कोशिका का खोज किसने किया था? रॉबर्ट हुक ने किया था। और जो कोशिका में जो आपका न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस का खोज किसने किया था? रॉबर्ट ब्राउन ने। न्यूक्लियस में जो लिक्विड भरा रहता है इसको हम क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोप्लाज्म बोलते हैं, केंद्रक द्रव्य बोलते हैं। और जो आपका कोशिका में जो लिक्विड भरा रहता है इसको हम क्या बोलते हैं? तो जो कोशिका में लिक्विड भरा रहता है इसको हम बोलते हैं साइटोप्लाज्म। हिंदी में इसको हम कोशिका द्रव्य बोलते हैं। दोनों याद रखिएगा। नेक्स्ट क्या है? एक्वारिजिया में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा नाइट्रिक अम्ल किस अनुपात में होते हैं? HCl और HNO3 nitric अम्ल किस अनुपात में होते हैं? तो तीन अनुपात एक में होते हैं। कैसे याद रखिएगा? HNO3 है, थ्री को इधर ले जाइएगा और यहाँ पे वन है, कुछ नहीं है तो यहाँ पे वन है तो वन को इधर ले जाइएगा तो थ्री अनुपात एक इसका बन जाएगा। आपको एग्जाम में ध्यान रखना है कि पहले HNO3 है कि पहले HCl है।
अगर एग्जाम में एच एन ओ थ्री और एच सी एल का रेशियो पूछ ले तो आपको एक अनुपात थ्री आंसर देना है। और जो तीन है आपका इधर चल जाएगा, वन आपका इधर आ जाएगा, तो एक अनुपात तीन होगा। आप एग्जाम में देख के ही लगाइएगा। यहाँ पे एच सी एल और नाइट्रिक अम्ल का पूछा था तो आपका ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। एक्वारेजिया क्या होता है? एक्वारेजिया में ही आपका सोने का धुलाई किया जाता है, सोने को आपको क्लियर किया जाता है। इसमें आपका सोनार क्या करता है, आपका सोने का वेट को कम कर देता है। इसीलिए हमको सोने का धुलाई के लिए एक्वारेजिया में सोनार को नहीं देना चाहिए, ठीक है, इस बात को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्या है, आयोडीन टिंचर का निर्माण कैसे किया जाता है? तो आयोडीन टिंचर का निर्माण आपका ऑप्शन नंबर ए आयोडीन और इथाइल एल्कोहल का मिश्रण होता है। Iodine plus ethyl alcohol C two H five O H का मिश्रण है, इसी से आपका आयोडीन टिंचर का निर्माण होता है। जो ऑप्शन नंबर बी है दस परसेंट पेट्रोल और नाइन्टी परसेंट एल्कोहल का मिश्रण से क्या बनता है, गैसोहॉल बनता है, गैसोहॉल। जो ऑप्शन नंबर सी है बेंजीन, पेट्रोल तथा एथिल एल्कोहल का मिश्रण से आपका पावर एल्कोहल का निर्माण होता है, पावर एल्कोहल का, याद रखिएगा। जो आपका ऑप्शन नंबर डी है 90% कॉपर और 10% एल्युमिनियम, इससे आपका रोल्ड गोल्ड का निर्माण होता है, रोल्ड गोल्ड इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। 90% कॉपर और 10% एल्युमिनियम। आपको यहीं पे अगर कॉपर प्लस जिंक दे देता तो पीतल का निर्माण होता है, ब्रास का निर्माण होता है। यहीं पे आपको कॉपर और टीन दे देता तो आपका कांसा का निर्माण होता है। क्या है आपका नेक्स्ट सवाल, यदि जल को जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से 10 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म किया जाता है तो पानी का घनत्व जल का डेंसिटी में क्या परिवर्तन होगा? तो पहले आपका डेंसिटी बढ़ेगा उसके बाद घटेगा। ऐसा क्यों? मान लीजिए कि ये आपका डेंसिटी और टेम्परेचर का ग्राफ है, इधर आपका डेंसिटी बढ़ेगा, इधर आपका टेम्परेचर बढ़ेगा। यहाँ पे आपका जीरो डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है, एक डिग्री सेंटीग्रेड, दो डिग्री सेंटीग्रेड, तीन डिग्री सेंटीग्रेड, चार डिग्री सेंटीग्रेड है। तो चार डिग्री सेंटीग्रेड पे आपका जल का घनत्व मैक्सिमम होता है। पहले आपका डेंसिटी बढ़ेगा चार डिग्री सेंटीग्रेड के बाद, उसके बाद आपका डेंसिटी घट जाएगा। चार डिग्री सेंटीग्रेड पर आपका पानी का डेंसिटी मैक्सिमम होता है, इस पॉइंट को याद रखिएगा। चार डिग्री सेंटीग्रेड पे आपका जो पानी का डेंसिटी और वॉल्यूम, ये आपका हो गया डेंसिटी घनत्व और ये हो गया आपका वॉल्यूम आयतन। तो डेंसिटी आपका मैक्सिमम होगा और वॉल्यूम आपका मिनिमम होगा दोनों। अगर आप वॉल्यूम और टेम्परेचर का ग्राफ बनाइएगा ना तो जस्ट उल्टा बनेगा। इसका ऊपर साइड में है, ये आपका वॉल्यूम है, ये आपका टेम्परेचर है, तो जिसका जस्ट उल्टा ऊपर में है बन जाएगा। यहाँ पे आपका जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है, यहाँ पे आपका मान लीजिए चार डिग्री सेंटीग्रेड है, तो चार डिग्री सेंटीग्रेड पे आते आते वॉल्यूम पानी का सबसे कम हो जाएगा। यानी वॉल्यूम और टेम्परेचर का पूछेगा तो आप ऑप्शन नंबर ए लगा सकते हैं कि पहले घटेगा उसके बाद बढ़ेगा, ठीक है। लेकिन आपको यहाँ पे डेंसिटी का पूछा है तो डेंसिटी देख लीजिए, पहले जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर बढ़ रहा है, चार डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ेगा, उसके बाद दोबारा से कम होने लगा, ठीक है। इस बात को याद रखिएगा, डेंसिटी पहले जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से चार डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ेगा, उसके बाद धीरे धीरे कम होने लगेगा। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पे जल दिया हुआ है, जल के बारे में भी, वाटर के बारे में भी कुछ हम बात कर लेते हैं। वाटर का फॉर्मूला क्या होता है? H two O, H two O. Exam में पूछता है कि एच टू ओ का रेशियो बताइए, बाई वेट बताइए, वेट के अनुसार और वॉल्यूम के अनुसार, आयतन के अनुसार, मतलब भार के अनुसार हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का रेशियो बताइए और आयतन के अनुसार हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का रेशियो बताइए। तो वेट के अनुसार एक अनुपात आठ होता है। कैसे होता है? यहाँ पे हाइड्रोजन एच टू ओ है तो हाइड्रोजन का भार कितना होता है? एक, इसमें दो अणु है तो दो हो जाएगा। ऑक्सीजन का आपका एटॉमिक मास कितना होता है? सोलह, दोनों को काटिएगा तो एक अनुपात आठ मिल जाएगा। वॉल्यूम के अनुसार हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात दो अनुपात एक है। देख लीजिए हाइड्रोजन दो और ऑक्सीजन एक है, तो इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि आपका वेट के अनुसार एक अनुपात आठ और वॉल्यूम के अनुसार दो अनुपात एक रेशियो होता है। जल आपका तीनों फॉर्म में हो सकता है, ठोस, द्रव और गैस, तीनों फॉर्म में अवेलेबल होता है। वाटर में आपको टेम्प्रोरी हार्डनेस और परमानेंट हार्डनेस का हम बताए थे कि टेम्प्रोरी हार्डनेस आपका कैल्शियम मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट लवण के कारण होता है और परमानेंट हार्डनेस आपका कैल्शियम मैग्नीशियम के सल्फेट और क्लोराइड लवण के कारण होता है। परमानेंट हार्डनेस को हटाने के लिए हम सोडियम कार्बोनेट डालते हैं, sodium carbonate dot ten S two O, जो कि वॉशिंग सोडा का फॉर्मूला होता है। और जो आपका टेम्प्रोरी हार्डनेस है उसको हम गर्म करके भी हटा सकते हैं। भारी जल का होता है, भारी जल आपका जो हाइड्रोजन का आइसोटोप होते हैं ना, प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम, जो आपका ड्यूटेरियम है, ड्यूटेरियम का जो ऑक्साइड होता है ना, उसी से आपका भारी जल बनता है डी टू ओ। इसका आपका परमाणु भार कितना होता है, परमाणु भार इसका एटॉमिक वेट इसका बीस होता है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिए आप।
20 से कुछ और चीज़ आपको हम बताए थे, याद है कि 20 एमिनो अम्ल मिलके, एमिनो एसिड मिलके एक प्रोटीन का निर्माण करते हैं, वो भी याद रखिएगा। जो आपका डी टू है, भारी जल है, भारी जल का खोज किसने किया था? यूरे ने किया था 1932 में। भारी जल का उपयोग आपका न्यूक्लियर रिएक्टर में मंदक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, मॉडरेटर के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। इतना सारा चीज़ आपको जल के बारे में याद रखना है। चलिए हम आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्या है, भारत में GST goods and services tax कुल कितने रेट स्लैब हैं? तो भारत में टोटल पाँच रेट स्लैब हैं। कौन कौन सा? जीरो परसेंट, पाँच परसेंट, बारह परसेंट, अट्ठारह परसेंट और अट्ठाईस परसेंट, पाँच रेट स्लैब है। GST goods and services tax किस संविधान संशोधन के तहत लागू किया गया था? एक सौ एकवां संविधान संशोधन के तहत। जीएसटी फर्स्ट टाइम भारत में कब लगाया गया था? एक जुलाई 2017 से लागू किया गया था। फर्स्ट राज्य कौन सा था जो कि जीएसटी को अप्लाई किया था? तो असम था, असम। फर्स्ट टाइम किस देश में जीएसटी अप्लाई किया गया था? फ्रांस में। जो हमारा जीएसटी का मॉडल है किस देश पे आधारित है? कनाडा मॉडल पे आधारित है। तो जीएसटी अप्लाई किया गया भारत में किस समिति की सिफारिश पर अप्लाई किया गया था? तो विजय केलकर समिति की सिफारिश पर ही अप्लाई किया गया था। जीएसटी को हमारा अनुच्छेद आर्टिकल नंबर दो सौ उनासी में इसको दिया गया है। जीएसटी काउंसिल का स्थापना 2016 में किया गया था। जीएसटी काउंसिल, जीएसटी काउंसिल में टोटल 31 मेंबर होते हैं और जीएसटी काउंसिल का अध्यक्ष कौन होता है? फाइनेंस मिनिस्टर होता है। नेक्स्ट क्या है, पंडित रविशंकर निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो पंडित रविशंकर आपका सितार से संबंधित है। सरोद वादक कल आपको हम बताए थे, सरोद के लिए अमजद अली खान, अली वर्दी खान आपका नाम बताए थे। बांसुरी के लिए आपको बताए थे हरिप्रसाद चौरसिया, पन्ना लाल घोष। तबला के लिए हमको बताए थे जाकिर हुसैन। ठीक है, कल भी बताए थे, आज चलिए फिर से हम दिखा देते हैं। देख लीजिए, सरोद वादक, सरोद वादक के लिए आपको अमजद अली खान का याद रखना है, अली अकबर खान का याद रखना है और अलाउद्दीन खान को याद रखना है। संतूर वादक के लिए आपको पंडित शिव कुमार शर्मा याद रखना है, पंडित सतीश व्यास का नाम याद रखना है। सितार वादक पंडित रविशंकर, जो कि अभी पूछा हुआ क्वेश्चन है सितार वादक के लिए। निखिल बनर्जी भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ये दोनों को याद रखना है आपको। शाहिद परवेज खान और अनुष्का शंकर नहीं भी याद रखकर तो काम चलेगा, लेकिन निखिल बनर्जी और पंडित रविशंकर को याद रखिएगा सितार वादक के लिए। तबला वादक के लिए जाकिर हुसैन का नाम सुने होंगे, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। किशन महाराज इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। बांसुरी वादक कल आपको हम बताए थे हरिप्रसाद चौरसिया और पन्ना लाल घोष इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा।
सारंगी वादक के लिए आपको पंडित राम नारायण और उस्ताद बिंदा खान दोनों याद रखिएगा, पंडित राम नारायण और उस्ताद बिंदा खान। नेक्स्ट है आपका भारतीय मुद्रा पर टोटल कितने भाषाएं अंकित किए गए हैं? तो भारतीय मुद्रा इंडियन करेंसी पर आपका टोटल पंद्रह भाषाएं अंकित किए गए हैं। देख लीजिए नोट पे आपका पंद्रह भाषाएं दिए गए हैं। अब बात आ गई भाषा का, लैंग्वेज का। भाषा हमारे किस अनुसूची में है? तो आपका आठवीं अनुसूची में भाषा के बारे में दिया गया है। टोटल बारह अनुसूची है। आपका आठवीं अनुसूची में पहले आपका टोटल चौदह लैंग्वेज थे, बाद में आपका आठ और लैंग्वेज को जोड़ा गया है। टोटल मिला के अभी बाईस लैंग्वेज आपका भारतीय संविधान में मान्यता प्राप्त है। ये आठ लैंग्वेज आपका अलग अलग संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया है। इसी से एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। आठ भाषा को किस रूप में याद कीजिएगा, वन टू का फोर नहीं, अब वन थ्री का फोर याद रखना है आपको। वन थ्री फोर करके पहला में सिंधी भाषा इक्कीसवां संविधान संशोधन के तहत, तीन लैंग्वेज कोंकणी, मणिपुर और नेपाली इकहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत, चार भाषा डोगरी, बोडो, मैथिली और संथाली आपका बानवेवां संविधान संशोधन के तहत आपका संविधान में जोड़ा गया है। टोटल आपका आठ भाषा अलग से जुटा है, बाईस भाषाएं अब हो चुके हैं। अब हम बात करते हैं भारतीय मुद्रा के बारे में, इंडियन करेंसी के बारे में। इंडियन करेंसी जो पहले आपको एक रुपये का नोट आता था, एक रुपये के नोट पे किसका सिग्नेचर होता था? तो आपका फाइनेंस मिनिस्ट्री का जो सेक्रेटरी होता है उसका साइन होता है एक रुपये के नोट पे। और बाकी सभी नोट पे आपका आरबीआई का गवर्नर का साइन होता है, आरबीआई का गवर्नर का। अभी मार्केट में कितने कितने रुपए का नोट अवेलेबल है? दस रुपये का नोट अवेलेबल है, बीस रुपये का नोट अवेलेबल है, पचास रुपये का नोट अवेलेबल है, सौ रुपये का नोट अवेलेबल है, दो सौ रुपये का नोट अवेलेबल है, पाँच सौ रुपये का नोट अवेलेबल है और दो हज़ार रुपये का नोट अवेलेबल है। दस रुपये के नोट पे किस चीज़ का फिगर बना हुआ है? कोणार्क का सूर्य मंदिर। बीस रुपये पे एलोरा का गुफा का फिगर बना हुआ है। पचास रुपये पे हम्पी का फिगर बना हुआ है। सौ रुपये पे रानी का बाव का फिगर बना हुआ है। दो सौ रुपये पे सांची का स्तूप का फिगर बना हुआ है। पाँच सौ रुपये पे आपका लाल किला का फिगर बना हुआ है। दो हज़ार के रुपये के नोट पे मंगलयान का फिगर बना हुआ है। जो आपका दस रुपये के नोट पे कोणार्क का सूर्य मंदिर को उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था। बीस रुपये पे एलोरा का गुफा को उन्नीस सौ चौरासी में शामिल किया गया था। पचास रुपये के नोट पे हम्पी का फिगर है, इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में उन्नीस सौ छियासी में शामिल किया गया था। सौ रुपये के नोट पे रानी का बाव को 2014 में शामिल किया गया था यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में। दो सौ रुपये पे आपका सांची का स्तूप है, इसको उन्नीस सौ नवासी में शामिल किया गया था। पाँच सौ रुपये के नोट पे आपका लाल किला है, लाल किला को 2007 में आपका यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था। दो हज़ार रुपये के नोट पे मंगलयान है और मंगलयान आपका यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल नहीं है। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में आपका टोटल 40 साइट शामिल है। यूनेस्को यूनेस्को का फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछ लेता है। यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या होता है? United Nation Educational Scientific for Cultural Organisation. United Nation का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? पेरिस में, जो कि आपका फ्रांस का कैपिटल है। अच्छा, पेरिस जो है आपका किस नदी के किनारे स्थित है? तो पेरिस आपका सीन नदी के किनारे स्थित है। और जो आपका वाशिंगटन डीसी है, जो कि आपका यूएसए का कैपिटल है, वाशिंगटन डीसी, वाशिंगटन डीसी ये कौन से नदी के किनारे स्थित है? तो आपका पोटामैक रिवर के किनारे आपका वाशिंगटन डीसी स्थित है। अच्छा, एक चीज और बताइए कि भारत में नोट का छपाई कहाँ कहाँ पे होता है? पहले तो बताइए कि नोट का छपाई कौन सा कंपनी, कौन से ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा किया जाता है। तो नोट का छपाई भारत में दो ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा किया जाता है। दो ऑर्गेनाइजेशन कौन कौन सा है? तो आपका है, है security printing and minting corporation of India limited. जो सेकेंड आपका ऑर्गेनाइजेशन है भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा छपाई किया जाता है। जो आपका security minting corporation of India limited है, ये आपका दो जगह नोट का छपाई करता है। कहाँ कहाँ करता है? नासिक में करता है, आपका दूसरा आपका देवास में करता है। देवास आपका मध्य प्रदेश में पड़ता है। और आपका भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड, ये आपका, ये भी आपका दो जगह पे नोट का छपाई करता है। कहाँ कहाँ पे करता है? पहला आपका करता है मैसूर में, मैसूर आपका कर्नाटका में स्थित है। और एक करता है सालबोनी, सालबोनी वेस्ट बंगाल में करता है। और आपको हम बता ही चुके हैं कि एक रुपये के नोट पे आपका फाइनेंस मिनिस्ट्री के सेक्रेटरी का साइन होता है, बाकी सभी पे आपका आरबीआई का गवर्नर का साइन होता है। अब बात आ गए आरबीआई का, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना किस अधिनियम के तहत हुआ था? तो 1934 के अधिनियम के तहत हुआ था। इसका स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुआ था आरबीआई का स्थापना। यंग हिल्टन आयोग के सिफारिश पे आरबीआई का स्थापना हुआ था। आरबीआई का रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का आपका राष्ट्रीयकरण नेशनलाइजेशन कब हुआ था? तो एक एक उन्नीस सौ उनचास को हुआ था, मतलब 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को आरबीआई का नेशनलाइजेशन, राष्ट्रीयकरण हुआ था। आरबीआई के पहले गवर्नर कौन थे? ओसबोर्न स्मिथ। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, कौन? ओसबोर्न स्मिथ। और आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? तो सी डी देशमुख, ये भी याद करिएगा, सी डी देशमुख आपका पहले भारतीय गवर्नर थे और आरबीआई के पहले गवर्नर आपका ओसबोर्न स्मिथ थे। ठीक है, इतना सारा चीज़ आप आरबीआई के बारे में याद रखिएगा। चलिए, आज का क्लास कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में टपकाइएगा। अगर आप चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही। jai hind, जय भारत।